आज वेलेंटाइन डे है तो प्यार की ये कहानी भी खास है करवाचोत पर व्रत तोड़ने की ये तस्वीर देखिए आमतोर पर एक महिला और एक पुरुष दिखता है लेकिन इसमें दो लड़के दिख रहे हैं रिसमें वही है जैसी होती है पर फील पूरा दिल वाले दुलहनिया ले जाएंगे से लेकर शुब मंगल ज्यादा सावधान तक का है पर ये प्यार दो लड़कों के बीच है ये दोनों लड़के शादी कर चुके है और मर्जी से साथ रहते है परिवार को बता चुके है और बिलकुल ऐसे ही रहते है जैसे पती-पत्मी दोनों करीबन 12 साल से साथ रह रहे हैं कहते हैं एक दूसरे के साथ अच्छा समय spent किया है कई बार परेशानिया आई लेकिन एक दूसरे के साथ हमेशा खड़े रहे Obviously as a child बहुत सारे battles होते हैं आप feel कुछ और करते हो बट आपको society के लिए या family के लिए आपको कुछ और किसी और तरीके से behave करना पड़ता है So वो आपके mindset पे बहुत जादा pressure डालता है और वो pressure मैंने भी पेस किया है और हमारे इसे बहुत लोग उन्हें सेम चीज़े पेस करी होगी But coming around कि उससे आगे कैसे निकले या next step क्या लिया I think मेरा next step यही था कि I got more involved into understanding इंदर और आशीश मुंबई में रहते हैं इंदर ने आशीश को प्रपोच किया था इसके बाद दोनों ने अपने परिवार को बता दिया उसके बाद वही समस्याए हुई जो किसी परिवार को बताने में होती है कि बेटा समलेंगीगा है You mentioned earlier के लिए कि तो आशी से connect करना बहुत मिश्किल हो जाए तो obviously I was the one who proposed him first And so it's been 12 years gonna complete this year और हम साथ में हैं And now Touchwood की थोड़ा time लगा फैमिली से open up होने के बाद में उनको understanding करने के लिए कि first of all कि हमारा बेटा is a LGBT तर्मों जिस है भारत में समलेंगीग शादी को माननेता नहीं है पर प्यार तो प्यार है हो गया दोनों को कई बार लगा क्यों न देश ही छोड़ दे हम लोग एक रेंटल घर लिया और तब हमारे लाइफ न देश ही थे सेविन भाद का सेक्शन 3 7 7 7 वर 2013 में वे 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 लिए लिए कि आप लोग क्रिमिनल हो और यह सेक्शन 3 7 7 वे से लगा दिया हमारे लोपर तब बहुत प्रॉब्लम फेस हुए थी कि वह हमारे नेबर्स को तो फील हो रहा थे कि दिया नौट टू फ्रेंज हुज सेंग तोगेलर और तो उन्हों ने थोड़ा कंपें कि हम अमारे लाइन देखी को और फिर लिटरली हमको बोला कि है कि आप लोग को घर शिप्ट करना पड़ेगा आशीश और इंदर की कुछ समय पहले एक करवा चौत की वील इतनी वाइरल हुई कि वो आज मशहुर समलेंगे कपल है अच्छी बात ये है कि दोनों अपने फैसले से खुश है और जमाने की परवा नहीं करते हमारे लिए थे वूसर बिडान है कि एको वाष्टी करना है और फास्टिंग करना इक करना करनाный करना उसरो हमारे लिए वो एक जो होता है फास्टिंग वाला पार्ट, व्यक्षक बनी जो अपने हजí Mira के लिए फास्ट के लिए और लंबी उमर के लिए तो the same reason we took कि हम दोनों को एक दुसी के लंबी उमर के लिए फास्ट करना चीए